प्रश्न सत्ताईस, वह सबसे छोटी संख्या ज्ञात करें जिससे निम्नलिखित संख्याओं को भाग देने पर भागफल एक पूर्ण घन प्राप्त हो जाए। प्रश्न सत्ताईस का पहला है एक सौ बानवे। तो एक सौ बानवे का सबसे पहले हम अभाज्य गुणनखंड करेंगे। तो अभाज्य गुणनखंड करेंगे क्योंकि सबसे छोटी संख्या ज्ञात करना है जिससे कि एक सौ, एक सौ बानवे में भाग देने पर भागफल एक पूर्ण घन प्राप्त हो जाए। तो पहले अभाज्य गुणनखंड करेंगे तो दो से लग रहा है क्योंकि इकाई अंक पे दो है, तो दो से लगाएंगे सबसे पहले। दो नंबर अठारह, एक इधर गया तो बारह हो गया, दो छक बारह। फिर दो से लगाएंगे तो दो चौक आठ, एक इधर गया तो सोलह हो गया, यानी आठ दूना सोलह। फिर दो से लगाएंगे तो चौबीस दूना अड़तालीस, फिर दो से लगाएंगे तो बारह दूना चौबीस, फिर दो से लगाएंगे तो छः दूना बारह, फिर दो से लगाएंगे तो दो तिया छः। तो एक सौ बानवे बराबर कितना आ गया इसका अभाज्य गुणनखंड में, तो दो कितना बार है, एक दो तीन चार पाँच छः, दो गुना दो गुना दो गुना दो गुना दो गुना दो गुना तीन। तो इसको हम घात तीन के रूप में लिख लेते हैं। तो दो गुना दो गुना दो को दो का घात तीन लिख देंगे, फिर दो गुना दो गुना दो को दो का घात तीन लिख देंगे। तो पूर्ण घन होने के लिए सभी का घात तीन होना जरूरी है। तो देखिए दो कितना बार है, छः बार है, तो उसको हम दो का घात तीन गुना दो का घात तीन लिख लिए, यानी घात तीन को घन भी कहते हैं। तो दो का घन और दो का घन, दो का घन गुना दो का घन। तीन क्या है, अकेले है, ठीक है। अगर तीन को हम हटा दें, भाग देने के लिए कह रहा है, अगर गुना देने के लिए, गुना करने के लिए कहता तो दो और तीन को गुना करते हैं, लेकिन भाग देने के लिए कह रहा है तो तीन से हम एक सौ बानवे को भाग दे देंगे तो जो भागफल आएगा वो पूर्ण घन होगा, ठीक है, जिसका गुणनखंड होगा ये दोनों। तो इसका उत्तर क्या होगा, तीन, यानी तीन से भाग दे देंगे एक सौ बानवे को। तो सबसे छोटी संख्या ज्ञात करना है जिससे निम्नलिखित संख्याओं को भाग देने पर भागफल एक पूर्ण घन प्राप्त हो जाए। तो देखिए सबसे छोटी संख्या तीन आ गया, क्योंकि तीन से अगर एक सौ बानवे को भाग दे दें तो यही दोनों बचेगा सिर्फ, जो कि भागफल पूर्ण घन आ जाएगा। तो हम लिखेंगे अतः सबसे छोटी संख्या, सबसे छोटी संख्या पूछ रहा है, तो सबसे छोटी संख्या बराबर तीन, सबसे छोटी संख्या बराबर तीन, यानी जिसका जो तीन बार नहीं गुना, जो तीन बार समूह में नहीं है उसी से भाग दे देंगे। तो देखिए ये दोनों तो ठीक है, घात तीन घात तीन है, ये अकेले है तो इसी से भाग देंगे, यानी सबसे छोटी संख्या क्या हो गया, तीन। तो इस तरह प्रश्न सत्ताईस का पहला हल करेंगे। दूसरा, दूसरा है 128। तो 128 का सबसे पहले हम अभाज्य गुणनखंड कर लेते हैं। तो दो से लगाएंगे, दो छक बारह, दो चौक आठ, फिर दो से बत्तीस दूना चौंसठ, फिर दो से भाग देंगे तो सोलह दूना बत्तीस, फिर दो से भाग देंगे तो आठ दूना सोलह, फिर दो से भाग देंगे तो चार दूना आठ, फिर दो से भाग देंगे तो दो दूना चार। तो कितना दो आ गया, एक दो तीन चार पाँच छः एक सात। तो लिखेंगे यहाँ पे एक सौ अट्ठाईस बराबर, एक सौ अट्ठाईस बराबर क्या आ गया, दो गुना दो गुना दो गुना दो गुना दो गुना दो गुना दो, ठीक है। तो घात तीन के रूप में लिख लेंगे तो दो गुना दो गुना दो को दो का घात तीन लिख लेंगे, फिर दो गुना दो गुना दो को दो का घात तीन लिख लेंगे, बच गया क्या, दो। यानी घनमूल निकालने के लिए क्या करना होता है, तीन तीन के समूह में देखना होता है संख्याओं को। तो देखिए दो का घात तीन है, दो का घात तीन है, ये दोनों तो ठीक है, लेकिन यहाँ पे ये जो दो है ये अकेले है, तो अगर हम दो से 128 को भाग दे दें, ये जो दो बच गया है इसका घात तीन नहीं है, यानी ये तीन बार नहीं है, तीन का समूह नहीं बना रहा है, तो दो से 128 को भाग दे दें तो जो भागफल आएगा वो पूर्ण घन होगा, यानी इसका उत्तर क्या हो जाएगा, दो। तो जिसका घात तीन नहीं है उस उसी वही उत्तर हो जाएगा, यानी उसी से भाग देंगे तो भागफल क्या आएगा, पूर्ण घन होगा, यानी जो भागफल आएगा वही उसका गुणनखंड ये दोनों होगा, ठीक है, क्योंकि इसको तो हटा दे रहे हैं भाग दे करके। तो लिखेंगे अतः सबसे छोटी, सबसे छोटी संख्या बराबर दो, अतः सबसे छोटी संख्या बराबर दो। तो इस तरह प्रश्न दूसरा हल करेंगे।
तीसरा, तीसरा है सात सौ चार, तो सात सौ चार का अभाज्य गुणनखंड कर लेते हैं, ठीक है। तो दो से लग रहा है क्योंकि इकाई अंक पे चार है, तो दो से लगा देंगे, दो तिया छः, एक इधर गया तो दस हो गया, दो पचे दस, फिर दो दूना चार, फिर दो से दो गुना एक दो, एक इधर गया तो पंद्रह हो गया, दो सते चौदह, एक इधर गया दो छक बारह, दो अठी सोलह, एक इधर गया तो दो अठी सोलह, फिर दो से लगा देंगे चौवालीस दूनी अठासी, फिर दो से लगा देंगे तो बाईस दूनी चौवालीस, फिर दो से लगा देंगे तो ग्यारह दूना बाईस। अब नहीं लगेगा क्योंकि ग्यारह क्या है, अभाज्य संख्या है, तो कितना दो आ गया, एक दो तीन चार पाँच छः, यानी लिखेंगे यहाँ पे सात सौ चार बराबर दो गुना दो गुना दो गुना दो गुना दो गुना ग्यारह। अगर इसको हम घात तीन के रूप में लिखें तो दो गुना दो गुना दो, दो का घात तीन गुना दो गुना दो गुना दो, दो का घात तीन गुना ग्यारह। तो पूर्ण घन होने के लिए सभी संख्या को तीन के समूह में रहना जरूरी है। तो देखिए दो का घात तीन ये तो ठीक है, दो का घात तीन ये तो ठीक है, लेकिन ग्यारह का घात तीन नहीं है, सिर्फ ग्यारह है। तो जिसका घात तीन नहीं है, यानी जो तीन बार नहीं है, जो तीन का समूह नहीं बना रहा है, उससे भाग देंगे तो ग्यारह से अगर सात सौ चार को भाग देंगे तो ग्यारह यहाँ से हट जाएगा, क्या बच जाएगा ये दोनों। तो ग्यारह से अगर इसको हम भाग देंगे तो जो भागफल आएगा वो पूर्ण घन होगा, जिसका गुणनखंड ये दोनों होगा। तो इस लिखेंगे अतः सबसे छोटी संख्या, सबसे छोटी संख्या बराबर ग्यारह, यानी इसका उत्तर क्या हो जाएगा ग्यारह, क्योंकि ग्यारह से अगर हम सात सौ चार को भाग देंगे तो जो भागफल आएगा वो पूर्ण घन होगा। तो इस तरह इसको हल करेंगे।
प्रश्न चार, प्रश्न चार में है इक्यासी, तो इक्यासी का अभाज्य गुणनखंड करते हैं। तो इक्यासी जो है दो से नहीं, दो से नहीं लगेगा, यानी दो से विभाजित नहीं होगा इक्यासी। इक्यासी क्या है, विषम संख्या है, तो दो से नहीं लगेगा, तीन से लगेगा। ठीक है, सत्ताईस तिया इक्यासी होता है। अब देखिए तीन नंबर सत्ताईस, फिर तीन तिहाई नौ, यानी इक्यासी का अभाज्य गुणनखंड हो गया तीन गुना तीन गुना तीन गुना तीन। तो तीन गुना तीन गुना तीन को तीन का घात तीन लिख लेंगे और गुना तीन। तो पूर्ण घन चेक करने के लिए क्या करना होगा, घात तीन के रूप में लिख लेंगे, यानी तीन का घन। तो ये तो ठीक है, तीन का घात तीन है, लेकिन एक, एक तीन अकेले बच गया है, ये तीन का समूह नहीं बना रहा है। ठीक है, क्योंकि कोई भी संख्या को तीन बार गुना तीन तीन बार समूह बनाना जरूरी है घन के लिए या घनमूल के लिए। तो ये जो तीन बच गया, अगर तीन से इक्यासी को भाग दे दें, ठीक है, तो जो भागफल आएगा वो पूर्ण घन होगा, क्योंकि तीन को हटा दे रहे हैं तो क्या बच जाएगा, ये बच जाएगा, यानी तीन का घात तीन, तो तीन तिहाई नौ, नौ तिहाई सत्ताईस, सत्ताईस का सत्ताईस एक पूर्ण घन है जिसका कि घनमूल तीन होता है, तो इसका उत्तर हो जाएगा तीन। तो लिखेंगे अतः सबसे छोटी संख्या बराबर तीन। इसका उत्तर क्या हो गया, सबसे छोटी संख्या बराबर तीन। प्रश्न पाँच, प्रश्न पाँच में है एक सौ पैंतीस, तो एक सौ पैंतीस को अभाज्य, एक सौ पैंतीस का अभाज्य गुणनखंड करेंगे तो दो से नहीं लगेगा क्योंकि इकाई अंक पे पाँच है, तीन से लगेगा। देखिए पाँच तीन आठ एक नौ, जोड़ करके नौ आ रहा है तीनों अंक को, तीन से लग जाएगा, तीन चौक बारह, एक इधर गया तो पंद्रह हो गया, तीन पचे पंद्रह, तीन से लगेगा पंद्रह तिया पैंतालीस, तीन से लगेगा पाँच तिया पंद्रह, तो कितना आ गया एक सौ पैंतीस का अभाज्य गुणनखंड हो गया तीन गुना तीन गुना तीन गुना पाँच, तो तीन गुना तीन गुना तीन को हम तीन का घात तीन लिख लेंगे और गुना पाँच। तो पूर्ण घन होने के लिए सभी संख्याओं को, सभी संख्याओं पे घात तीन होना जरूरी है, ठीक है, यानी तीन बार गुना होना। तो देखिए तीन का घात तीन ये तो ठीक है, लेकिन पाँच अकेले है, इस पे भी अगर घात तीन रहता या तीन बार गुना होता पाँच, तब जो संख्या रहता वो पूर्ण घन होता। लेकिन पाँच क्या अकेले है इसका गुणनखंड में, तो अगर पाँच को हटा दें यहाँ से, यानी पाँच को पाँच से एक सौ पैंतीस को भाग दे दें तो जो भागफल आएगा वो पूर्ण घन होगा, ठीक है, जिसका एक गुणनखंड होगा तीन का घात तीन, क्योंकि पाँच को हटा रहे हैं पाँच से भाग दे करके, तो इसका उत्तर हो जाएगा पाँच। तो लिखेंगे अतः सबसे छोटी संख्या, यही पूछ रहा है, सबसे छोटी संख्या बराबर पाँच। तो इस तरह प्रश्न सत्ताईस हल करेंगे।